सुप्रभात बहनों, क्लास सप्तम। कल आज आपका भाषा में चिड़िया की बच्ची के चार प्रश्न उत्तर हो गए थे। आज आपको कराते हैं प्रश्न नंबर तीन प्रश्न उत्तर हो गए थे कल, आज चौथा प्रश्न करा, कराते हैं। प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार, कहानी के अंत में नन्ही चिड़िया का सेठ के नौकर के पंजे से भाग निकलने की बात पढ़कर, निकलने की, भाग निकलने की बात पढ़कर तुम्हें कैसा लगा? चालीस, पचास या इससे कुछ अधिक शब्दों में अपनी प्रतिक्रिया लिखिए। तो इसको आप अपने मन से भी कर सकती हैं, नहीं तो मैं आपको उत्तर बता रही हूँ, आप इसको करना। प्रश्न नंबर चार लिख के उसका उत्तर लिखना। कहानी के अंत में नन्ही चिड़िया का सेठ के नौकर के पंजे से भाग निकलने की बात पढ़कर अत्यंत खुशी और राहत महसूस हुई। पूर्ण विराम। यदि माधवदास उसे कैद करने में सफल हो जाता तो चिड़िया का शेष जीवन नरक के समान व्यतीत होता। पूर्ण विराम। उसकी स्वच्छंदता, हँसी खुशी, घर परिवार सब छिन जाता। पूर्ण विराम। मुझे उस चिड़िया से गहरी सहानुभूति है। इसके, उसके उस दुष्ट सेठ के चंगुल से बच निकलने की बात को, बात से मुझे बहुत सुकून मिला। इतना भी आप लिख सकती हैं। ठीक हो गया। अब है प्रश्न नंबर पाँच। इसी में प्रश्न नंबर पाँच। माँ मेरी बाट देखती होगी, नन्ही चिड़िया बार बार इसी बात को कहती है। आप अपने अनुभव के आधार पर बताइए कि हमारी ज़िंदगी में माँ का क्या महत्व है। ठीक हो गया। प्रश्न नंबर पाँच उतारेंगी, उसको भी लिखेंगे आप, उसका उत्तर भी मैं आपको समझा देती हूँ, और नहीं तो बुक में भी मिलेगा। तो आपको उत्तर लिखना है तो इस तरह से लिखना, हमारी ज़िंदगी में माँ का बहुत अधिक महत्व है। पूर्ण विराम। माँ से ही जीवन के सारे सुख हैं। माँ हमें जीवन के विपरीत हालातों से बचा कर रखती है। पूर्ण विराम। वह सारे दुखों कष्टों को स्वयं पर झेल जाना चाहती है, लेकिन संतान पर आँच तक नहीं आने देना चाहती। पूर्ण विराम। माँ बच्चे की ढाल बनकर रहती है।
वह बच्चे की सुरक्षा कवच होती है। पूर्ण विराम। माँ जीवन होती है, माँ सब कुछ होती है। माँ के साये में बच्चा सबसे ज़्यादा सुरक्षित महसूस करता है। पूर्ण विराम। माँ का स्नेह और आशीष सदा बच्चे को सफलता में अपना योगदान देता है। पूर्ण विराम। माँ की महिमा महान है। यही कारण है कि शब्दों के हेर फेर और दुनिया के रंग ढंग से अनजान कोई भी मासूम बच्चा किसी भी प्रलोभन के बावजूद, प्रलोभन माने लालच, किसी भी प्रलोभन के बावजूद माँ से अलग रहने को तैयार नहीं होता। ठीक हो गया, इसको भी आपको करना है। अब है प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः है, इस कहानी का कोई और शीर्षक देना हो तो आप क्या देना चाहोगे और क्यों? तो इसका उत्तर है, इस कहानी का दूसरा शीर्षक हो सकता है बच गई चिड़िया। दूसरा शीर्षक क्या हो सकता है? बच गई चिड़िया। तो इसका उत्तर है, इस कहानी का दूसरा शीर्षक हो सकता है बच गई चिड़िया, क्योंकि कथा के अंत में चिड़िया सचमुच सेठ माधवदास के पंजे में रहने से बच जाती है। पहले उसे फंसने के लिए पहले उसे फंसने के लिए प्रलोभन दिए गए और बाद में धोखे का सहारा लिया गया। पूर्ण विराम। लेकिन चिड़िया सुरक्षित बचकर निकल जाती है। लेकिन अंत में चिड़िया सुरक्षित बचकर निकल जाती है और अपनी माँ के पास पहुँच जाती है। अतः मेरे अनुसार इस कहानी के लिए बच गई चिड़िया शीर्षक को उपयुक्त शीर्षक ही उपयुक्त है। अतः मेरे अनुसार इस कहानी के लिए बच गई चिड़िया शीर्षक ही उपयुक्त है।
आज इतना ही है। आपको इन तीनों क्वेश्चनों को ध्यान से सुनकर इनका उत्तर मैंने बता दिया है, ये अपनी उत्तर पुस्तिका में करना है।